नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Rajasthan और आपके साथ हूं मैं लवीना राज। चलिए अब आपको दिखाएंगे देश और प्रदेश की सभी बड़ी खबरें superfast अंदाज में। rajasthan में मेडिकल ऑफिस भर्ती परीक्षा हुई रद्द, दो महीने में दूसरी बार भर्ती हुई निरस्त। jaipur के तीन सेंटर्स पर नेटवर्क नहीं होने के चलते सात सौ से ज्यादा अभ्यर्थी नहीं दे सके परीक्षा। jaipur के होटल अशोका में कांग्रेस नेताओं की अहम बैठक आयोजित हुई, जिसमें निकाय चुनाव को लेकर एक घंटे तक मंथन चला। बैठक के बाद पीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि निकाय चुनाव की रणनीति को लेकर पार्टी के नेताओं से चर्चा हुई। sirohi के शिवगंज पंचदवला गांव में डहा कुआं, मलबे में एक मजदूर नीचे दबा। विधायक संयम लोढ़ा के साथ पुलिस और अधिकारी मौके पर पहुंचे। फिलहाल प्रशासन द्वारा कुएं का मलबा हटाने का काम किया जा रहा है। kota के आनंदपुरा इलाके में बदमाशों ने एक युवक को घर से बाहर निकालकर चाकू से गोद डाला और जिससे युवक की मौके पर ही मौत हो गई। मृतक चतुर गुर्जर आनंदपुरा का रहने वाला है। वहीं हत्या का आरोपी दिलीप गुर्जर मौके से बाइक से फरार हो गया। पुलिस मुख्यालय से बड़ी खबर, डी जी पी भूपेंद्र सिंह का आज होगा विदाई समारोह। डी जी पी ने घर जाने से पहले स्टाफ को कहा शुक्रिया। नई डी जी पी की दौड़ में चार I P S अधिकारी शामिल, सबसे आगे एम एल लाठर का है नाम। धौलपुर जिले के सैपऊ थाना पुलिस ने अपनी समधन के साथ बलात्कार करने के आरोपी समधी को गिरफ्तार किया। आरोपी समधी ने अट्ठाईस सितंबर की रात्रि को अपने घर में ही दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया था। jhalawar के भरता थाना क्षेत्र की एक नाबालिग लड़की ने अपने माता पिता के खिलाफ रुपए लेकर बेचने का आरोप लगाया है। आरोप है कि लड़की को उसके माता पिता ने एक शख्स से दो लाख रुपए में बेच दिया था। खरीदने वाला व्यक्ति करीब दो महीने से उसके साथ दुष्कर्म कर रहा था। jaipur में तेज रफ्तार कार ने मारी पुलिसकर्मी को टक्कर। ट्रैफिक पुलिसकर्मी ने की थी कार रोकने की कोशिश। कार ने पुलिसकर्मी को बोनट पर चढ़ाकर एक किलोमीटर तक घसीटा। ajmer में कलयुगी पूत की करतूत, पिता के रोटी मांगने पर की मारपीट। सी सी टी वी कैमरे में कैद हुई वारदात, पीड़ित पिता ने कराया मामला दर्ज। भिवाड़ी में आज एक बार फिर से उद्योगपति से बंदूक की नोक पर लूट की वारदात हो गई। प्लास्टिक के दाना बनाने वाली कंपनी के मालिक मनीष अग्रवाल की कनपट्टी पर बदमाशों ने बंदूक रख दी और मनीष के हाथ से रुपयों से भरा बैग लेकर फरार हो गए। jaipur के बस्ती में बास्को सी एच सी के डॉक्टर्स की लापरवाही नवजात की जिंदगी पर भारी पड़ गई। पीड़ा होने पर प्रसूता को निजी वाहन से परिजन बास्को के अस्पताल लेकर पहुंचे, लेकिन रात में सी एच सी में डॉक्टर्स नहीं होने से प्रसूता ने सड़क पर ही बच्चे को जन्म दे दिया, जिससे नवजात की मौत हो गई। bharatpur की ब्रह्मबाद ग्राम पंचायत का राजकीय पशु चिकित्सालय राम भरोसे है। यहां इंचार्ज खुद अस्पताल में अपने बाकी दोस्तों के साथ पत्ते खेलते नजर आए। अस्पताल में इन दिनों कोई डॉक्टर नहीं है, इसलिए इंचार्ज की पोस्ट खाली पड़ी है। जैसलमेर के नाचना में नहर के पानी को लेकर बवाल हो गया। इस दौरान एक किसान ने नहरी अधिकारी के सामने खुदकुशी करने की भी कोशिश की। कर्मचारियों ने समझाइश कर किसान को नीचे उतारा।
sri ganganagar के रायसिंह नगर में मिला पाकिस्तानी गुब्बारा। रायसिंह नगर में बारह पी एस में मिला पाकिस्तानी गुब्बारा। किसान हरविंदर सिंह ने पुलिस को दी सूचना। हवाई जहाज के आकार के पाक गुब्बारे को पुलिस ने लिया अपने कब्जे में। sikar जिले के खाटू श्यामजी में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए विदेश भेजने के नाम पर ठगी करने के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी ने rajasthan के चार लोगों से पांच लाख चौरानवे हजार की ठगी की थी। नगर निगम चुनाव के बीच सरकार ने बड़ा प्रशासनिक फेरबदल किया है। सरकार की ओर से तीन आई ए एस, दो I P S और साथ ही बीस आर एस अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। वहीं आई ए एस सीताराम भाले का तबादला निरस्त किया गया और उन्हें वापस udaipur संभागीय आयुक्त की जिम्मेदारी सौंप दी गई। डूंगरपुर में हुई हिंसा और लूटपाट के मामले की जांच के लिए प्रदेश के गृह सचिव नारायण लाल मीणा चार दिनों डूंगरपुर जिले के प्रवास पर रहे। गृह सचिव ने हिंसा प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करते हुए हिंसा से जुड़े तथ्यों और जानकारी ली। डूंगरपुर हिंसा मामले की जांच के लिए डूंगरपुर प्रवास पर चल रहे गृह सचिव नारायण लाल मीणा से डूंगरपुर जिले के कांग्रेसी नेताओं ने मुलाकात की। जिला कांग्रेस कमेटी ने निवर्तमान अध्यक्ष दिनेश खोड़निया के नेतृत्व में कांग्रेसी नेताओं ने सर्किट हाउस में गृह सचिव से मुलाकात की। भाजपा नेता और राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा ने डूंगरपुर सर्किट हाउस में बी टी पी विधायकों और अन्य एस टी नेताओं से मुलाकात की। दीपावली का त्योहार नजदीक आते ही bharatpur जिले भर में मावा की डिमांड बढ़ गई है। ऐसे में मिठाइयों में मिलावटी मावे के इस्तेमाल पर लगाम लगाने के लिए चिकित्सा विभाग की टीम ने शहर के अलग अलग क्षेत्रों में मावे के करीब आधा दर्जन नमूने लिए। bharatpur में खाद्य विभाग की त्योहारी सीजन में कार्रवाई। शहर के अटल बंद मंडी इलाके में कार्रवाई की गई। खाद्य विभाग की टीम ने मावे के सैंपल लिए। त्योहारी सीजन में दिवाली से पहले स्वास्थ्य विभाग शुद्ध के लिए युद्ध अभियान चला रहा है। इसी कड़ी में bikaner में स्वास्थ्य विभाग ने अभियान चलाते हुए एक बड़े घी प्रतिष्ठान पर नकली घी शिकायत मिलने पर छापेमारी की। देश में अगले साल तक आ सकती है कोरोना की वैक्सीन। स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने कहा, देश में वैक्सीन वितरण पर विशेषज्ञ कर रहे हैं काम। यू पी सरकार ने केंद्र सरकार की गाइडलाइन के अनुसार जारी की एडवाइजरी। पंद्रह अक्टूबर से सिनेमा थिएटर, मल्टीप्लेक्स खोलने की अनुमति। rajasthan में एक लाख तिरसठ हजार के पार पहुंचा कोरोना पॉजिटिव का आंकड़ा। चौबीस घंटे में दो हजार पैंतीस नए पॉजिटिव केसेस आए सामने। सबसे ज्यादा jaipur से तीन सौ सत्तानवे मामले दर्ज। सरहदी जिले जैसलमेर में कोरोना संक्रमण के लगातार बढ़ रहे खतरे के बीच जिला प्रशासन और पुलिस की टीम, स्वयंसेवी संस्थाएं लोगों के बीच जागरूकता लाने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन कर रही हैं। इस दौरान शहर के प्रमुख बाजारों में पैदल मार्च किया गया। वहीं लोगों को मास्क वितरण के साथ साथ कोरोना से बचाव के उपायों के बारे में भी जानकारी दी गई। कलेक्टर आशीष मोदी ने जैसलमेर की जनता से अपील करते हुए कहा कि लोग घरों से बाहर कम से कम निकले और जब भी निकले तो मास्क आवश्यक रूप से पहनकर निकले। chittorgarh जिला प्रशासन द्वारा लगातार नो मास्क नो एंट्री अभियान के तहत जागरूकता लाने के उद्देश्य से लगातार आमजन को मास्क वितरित कर कोरोना से बचाव के लिए जागरूक किया जा रहा है। जालोर शहर में नो मास्क नो एंट्री अभियान का शुभारंभ किया गया और साथ ही शहर में कांग्रेस कमेटी की तरफ से मास्क वितरण का भी कार्यक्रम रखा गया।
sikar के रिंगस इलाके के कोटड़ी धायलान गांव में विजय सिंह धायल स्मृति संस्थान की ओर से कोरोना योद्धाओं का सम्मान समारोह आयोजित किया गया। jhalawar जिले के सारोला थाना पुलिस ने मादक पदार्थ तस्करों के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया और पचास ग्राम स्मैक के साथ तीन तस्करों को धर दबोचा। सेंट्रल जेल में लगातार मिल रहे मोबाइल के बाद jodhpur सेंट्रल जेल में सर्च अभियान चलाया गया। पुलिस को बैरक नंबर छह और आठ से मोबाइल और बैरक तेरह से छह मोबाइल समेत नौ मोबाइल, चार्जर, ग्यारह ईयरफोन, छह हीटर स्प्रिंग और साथ ही एक ब्लूटूथ बरामद हुआ। jaipur में मनोहरपुर में करीब ढाई करोड़ की ज्वेलरी के साथ कैश वैन पकड़ी गई। ज्वेलरी से करीब दस लाख की जी एस टी चोरी की कोशिश। पुलिस ने रिवॉल्वर के साथ एक गनमैन को भी गिरफ्तार कर लिया। udaipur के कानोड़ कस्बे में दो करोड़ की लूट, बुजुर्ग को बंधक बनाकर दिया वारदात को अंजाम। वहीं सोलह लाख की नकदी सहित चालीस किलो चांदी पर किया हाथ साफ। ब्यावर में सदर थाना पुलिस ने जालिया प्रथम निवासी रज्जाक उर्फ डग्गा हत्याकांड में जांच करते हुए गिरफ्तार अभियुक्तों की निशानदेही पर हत्या में प्रयुक्त एक पिस्टल, गोली का खाली खोल और लाश को ठिकाने लगाने में काम आई एक कार और एक बाइक भी बरामद कर ली है। भिवाड़ी के महिला थाने में एक महिला ने उसके साथ हुए गैंगरेप का मामला दर्ज करवाया है। वहीं मामले की गंभीरता को देखते हुए जांच अधिकारी डी एस पी हरिराम कुमावत ने तुरंत महिला का मेडिकल करवाया। ajmer में शहर के रामदेव नगर कच्ची बस्ती में सस्ती और लो ब्रांड की शराब हाई ब्रांड में बेचने वाले दो आरोपियों को माल समेत गिरफ्तार किया गया। banswara शहर के खांदू कॉलोनी में अपने पति के साथ पैदल जा रही महिला के गले से दो बाइक सवार बदमाशों ने सोने की चैन छीन ली, लेकिन महिला के पति ने हिम्मत दिखाई और भाग रहे बदमाशों का पीछा कर एक बदमाश को पकड़ लिया। अवैध हथियारों के खिलाफ jaipur कमिश्नरेट की ओर से ऑपरेशन आग अभियान चलाया जा रहा है। अभियान के तहत जालूपुरा थाना पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने एक शातिर बदमाश को गिरफ्तार कर लिया। udaipur में डबोक थाने से आधा किलोमीटर दूर बदमाशों ने एस बी आई बैंक का ए टी एम काट दिया। मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच शुरू की, लेकिन अंदर की स्लाइड नहीं कटने से ए टी एम में रखे आठ लाख रुपए सुरक्षित हैं। jhalawar जिले के डग में एक युवक ने फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। शेखपुर निवासी मृतक प्रधान सिंह डग कस्बे में किराए के मकान में रहकर कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहा था। bharatpur की बयाना थाना पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए डांग क्षेत्र में सक्रिय हुए मुकेश ठाकुर डकैत गिरोह के दो सदस्यों को पकड़ने में सफलता हासिल की है, जिन्होंने गत दो अक्टूबर को बयाना के दुर्गा स्टोन क्रशर पर डकैती की वारदात को अंजाम दिया था। बानसूर में कुछ लोगों ने दो व्यक्तियों पर जान से मारने की नीयत से लाठी डंडों से हमला बोल दिया। मामला बानसूर के नाई के बगीचा का है, जहां पर करीब आधा दर्जन लोग लाठी डंडों के साथ पहुंचे और जिससे दोनों व्यक्ति से मारपीट की गई। झुंझुनू के सदर थाना इलाके के दोरासर में एक व्यक्ति की संदिग्ध मौत हो गई। इस मामले में परिजनों ने जहां अधिक शराब पीने से मौत का कारण बताया है, तो ग्रामीणों ने पुलिस को हत्या की सूचना दी। chittorgarh पुलिस ने लक्ष्मीपुरा गांव में अवैध देसी शराब नष्ट कर आरोपियों के विरुद्ध नामजद मामला दर्ज करवा लिया है। पुलिस द्वारा सरहद लक्ष्मीपुर में दो अलग अलग स्थानों पर आठ सौ लीटर और दो सौ लीटर की शराब बनाने की वॉश को नष्ट किया गया।
jaipur में rajasthan यूनिवर्सिटी में शिक्षकों का धरना प्रदर्शन देखने को मिला। यूनिवर्सिटी प्रशासन के साथ वार्ता विफल रही। rajasthan विश्वविद्यालय में पिछले दो दिनों से अपने हक की मांग को लेकर एक सौ छियालीस एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर धरने पर बैठे हुए हैं। निजी स्कूलों की मनमानी के विरोध में jaipur स्थित Rukmini Birla modern high school के बाहर अभिभावकों ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। अखिल rajasthan महिला एवं बाल विकास संयुक्त कर्मचारी संघ के बैनर तले मंत्री बी डी कल्ला और ममता भूपेश को ज्ञापन सौंपकर नियमित करने की मांग की गई। bikaner के नगर निगम में निगम कर्मियों का कार्य बहिष्कार देखने को मिला। निगम कर्मियों ने निगम के मुख्य द्वार के आगे धरना लगा दिया और सितंबर माह का वेतन देने की मांग की। करौली में टोडाभीम विधायक पी आर मीणा का ऑडियो वायरल करने के विरोध में नौदती कांग्रेस के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने मुख्यमंत्री के नाम एस डी एम को ज्ञापन सौंपकर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। धौलपुर जिले के गांव तगवाली में ग्रामीणों ने बहुचर्चित बाबूलाल हत्याकांड के गवाह को जान से मारने का आरोप लगाया है। आरोपी भाजपा के पूर्व जिलाध्यक्ष बांकेलाल लोधा और उसके बेटे आशीष लोधा जान से मारने का आरोप लगा है। sikar जिले के भुदोली में जोड़ा ऊपर वाली ढाणी में ओवरलोड डंपरों के खिलाफ छात्र संघ अध्यक्ष विनोद सैनी ने के नेतृत्व में सैकड़ों ग्रामीणों ने नारेबाजी कर विरोध प्रदर्शन किया। करौली में पुजारी की हत्या मामले को लेकर झुंझुनू में भी विरोध देखने को मिला। ब्राह्मण समाज जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया और हत्यारों को कड़ी सजा देने की मांग की गई। bikaner में किसानों का सिंचाई पानी की मांग को लेकर प्रदर्शन देखने को मिला। पांच सूत्रीय मांगों को लेकर किसान सड़कों पर उतर आए और कंवरसेन लिफ्ट से निकलने वाली नहर से टेल के चक तक पानी पहुंचाने की मांग की। लूणकरणसर क्षेत्र के राजसर भाटियान में एक महिला की कुंड में डूबने से मौत हो गई। धौलपुर जिले के कोतवाली थाना क्षेत्र के आगरा मुंबई राष्ट्रीय राजमार्ग पर सागरपाड़ा पुलिस चौकी के पास तेज रफ्तार ट्रक ने श्रद्धालुओं से भरी सवारी गाड़ी में टक्कर मार दी। jodhpur के तिवरी में घेवड़ा रोड स्थित कॉटन मिल में अचानक से ही आग लग गई। दमकल ने आग पर काबू पाया। आग लगने से लाखों रुपए के नुकसान की संभावना जताई जा रही है। jaipur जिले के विश्वकर्मा थाना इलाके के भगवती नर्सरी के पीछे ट्रांसफार्मर बनाने की फैक्ट्री में भीषण आग लग गई। दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया। टोंक जिले में कटमाड़ा में बिजली तार की स्पार्किंग से कड़बी की ट्रॉली में आग लग गई। ग्रामीणों की सजगता से तत्काल आग पर काबू पाया गया। jhalawar जिले के अकतासा कस्बे में अकलेरा से jhalawar आ रही एक बस बेकाबू होकर डिवाइडर से जा टकराई। हादसे में बस में सवार यात्रियों को मामूली चोटें आई हैं। baran में एन एच सत्ताईस पर हादसा हुआ। गुजरात से यू पी जा रहा कोयले से भरा ट्रेलर पलट गया। हादसे में ड्राइवर और अन्य लोग जख्मी हुए।
jhalawar जिले में एक सड़क हादसे में दो युवकों की दर्दनाक मौत हो गई। घटना पिपलिया ramgaj mandi रोड की बताई जा रही है। dausa में बजरी के ट्रैक्टर ट्रॉली की टक्कर से युवक की मौत का मामला। देर रात प्रशासन और ग्रामीणों के बीच बनी सहमति। सी एम रिलीफ फंड से मिलेगी आर्थिक सहायता। गुलाबपुरा के राजमार्ग उन्यासी पर वाहन की टक्कर से बुजुर्ग की मौत। सोशल मीडिया के माध्यम से पुलिस कर रही शिनाख्त का प्रयास। udaipur के सुखेर थाना क्षेत्र इलाके में अज्ञात वाहन की टक्कर से युवक की मौत का मामला सामने आया है। उपखंड मुख्यालय बौली पर मंगलवार को जिला कलेक्टर नन्नूमल पहाड़िया के निर्देश के अनुसार बाजार बंद रहा। झुंझुनू शहर में एस बी आई बैंक की jaipur स्थित एस ए आर बी शाखा ने बड़ी कार्रवाई करते हुए एक प्रतिष्ठित व्यवसायी महेंद्र टिबड़ेवाला के परिवार के सदस्य को घर से निकालकर उसके मकान पर कब्जा कर लिया। jaipur जिला कलेक्टर सभागार में jaipur जिले की दस नगर पालिकाओं के लिए तीन सौ बीस वार्डों का आरक्षण लॉटरी से तय हुआ। इनमें से एक सौ एक वार्ड महिलाओं के लिए आरक्षित हुए। udaipur में भी नगर निकाय के आगामी दिनों में होने वाले चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। वहीं जिला कलेक्टर चेतन देवड़ा और अतिरिक्त जिला कलेक्टर ओ पी बुनकर की मौजूदगी में लॉटरी निकालकर पच्चीस पच्चीस वार्डों में आरक्षित वार्ड तय किए गए। sikar के सात नगर पालिका के चुनाव के लिए वार्डवार आरक्षण की लॉटरी निकाली गई। जिला परिषद भवन में जिले के सात नगर पालिका में वर्गवार आरक्षण और महिला आरक्षण की लॉटरी निकाली गई। ajmer की जवाहर रंगमंच पर नगर ajmer नगर निगम, किशनगढ़ नगर परिषद, केकड़ी सरवाड़ और विजयनगर नगर पालिका के लिए आरक्षण की लॉटरी निकाली गई। टोंक जिले की पांच नगर पालिकाओं के एक सौ चालीस अलग अलग वार्डों में होने वाले नगर पालिका चुनाव को लेकर चुनिंदा मतदाताओं और जनप्रतिनिधियों के सामने और जिला कलेक्टर गौरव अग्रवाल की मौजूदगी में लॉटरी निकाली गई। kota में दो नगर पालिकाओं इटावा और ramgaj mandi के वार्डों के आरक्षण की लॉटरी निकाली गई। करौली में नगर निकाय के वार्डों में चुनाव आरक्षण की लॉटरी कलेक्टर सभागार में निकाली गई। लॉटरी में करौली नगर परिषद के पचपन, हिंडौन नगर परिषद और टोडाभीम नगर पालिका के पच्चीस वार्डों की लॉटरी निकाली गई। धौलपुर में नगर निकायों को आगामी चुनाव के लिए एक सौ चालीस वार्डों में से नगर परिषद धौलपुर के साठ वार्ड, नगर पालिका राजाखेड़ा के पैंतीस वार्ड और बाड़ी के पैंतालीस वार्डों के आरक्षण के लिए लॉटरी निकाली गई। झुंझुनू के चिड़ावा शहर के गांधी चौक स्थित केवलदास मंदिर में अयोध्या धाम में मंदिर निर्माण के लिए भेजी जाने वाली तांबे और चांदी की शिलाओं का पूजन किया गया। डूंगरपुर जिले के नवनियुक्त जिला collector Suresh Kumar Ola Dungarpur medical college अस्पताल पहुंचे। यहां कोविड अस्पताल की व्यवस्थाओं का जायजा लेते हुए आवश्यक निर्देश दिए। ajmer में नगर निगम के निवर्तमान मेयर धर्मेंद्र गहलोत ने एक बार फिर से नगर निगम के आयुक्त रही चिन्मय गोपाल और अन्य अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा दिए हैं। धर्मेंद्र गहलोत ने इंडोर स्टेडियम में प्रेस वार्ता का आयोजन किया।
sikar में खेल एवं युवा मामलात मंत्री अशोक चांदना के जन्मदिन के मौके पर शहर के शेखपुरा मोहल्ला स्थित बद्री विहार में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें युवाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। bundi में राज्य मंत्री अशोक चंदना का जन्मदिवस हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। जन्मदिवस के अवसर पर जिले में आधा दर्जन से अधिक रक्तदान शिविर आयोजित किए गए। करौली के गांव बुकाना में पुजारी बाबूलाल वैष्णव को जिंदा जला देने की घटना पर आक्रोश व्यक्त करते हुए झुंझुनू में ब्राह्मण समाज द्वारा श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया। सपोटरा के बुकना गांव में पुजारी को जलाने की घटना के बाद राष्ट्रीय संत समाज का ग्यारह सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल पीड़ित परिवार के घर पहुंचा और परिवार को सांत्वना दी। जे डी यू ने पंद्रह बागी नेताओं पर एक्शन लिया। वशिष्ठ नारायण सिंह के छह साल के लिए पार्टी से निकाला गया। पार्टी विरोधी गतिविधियों पर कार्रवाई हुई। सी एम नीतीश कुमार ने ग्यारह विधानसभा के कार्यकर्ताओं से किया वर्चुअल संवाद। अपनी सरकार की गिनाई उपलब्धियां। तेजस्वी के दस लाख सरकारी नौकरी के वादे पर साधा निशाना। तेज प्रताप यादव ने हसनपुर विधानसभा सीट के लिए भरा पर्चा। भाई तेजस्वी यादव भी रहे साथ। तेजस्वी ने दोहराया दस लाख सरकारी नौकरी देने का वादा। बिहार में चालीस से पचास सीटों पर चुनाव लड़ सकती है शिवसेना। अगले हफ्ते संजय राउत जाएंगे पटना। सोशल मीडिया पर ज्वेलरी ब्रांड तनिष्क के विज्ञापन पर भारी विरोध। विवाद के बाद यूट्यूब से हटाया गया विज्ञापन। अभिनेत्री कंगना रनौत ने कहा, विज्ञापन कई मायनों में गलत। महाराष्ट्र में धार्मिक स्थलों को नहीं खोलने पर सियासी संग्राम। राज्यपाल को मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे का जवाब, हिंदुत्व के लिए आपके सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं। संतों और बी जे पी की मंदिर खोलने की मांग। हाथरस केस की जांच में तेजी। बुलगड़ी गांव पहुंचकर सी बी आई की टीम ने की पीड़ित परिवार से बातचीत। घटनास्थल और अंतिम संस्कार वाली जगह पर भी जाकर जुटाए सबूत। प्रवर्तन निदेशालय करेगा पी एफ आई फंडिंग की जांच। टेरर मॉनिटरिंग ग्रुप के रडार पर जम्मू कश्मीर के युवाओं को आतंक की राह पर धकेल रहे मदरसे। शोपियां के एक मदरसे के तेरह छात्रों का आतंकी संगठन से जुड़े होने का खुलासा। तीन टीचर पी एस ए के तहत गिरफ्तार। भारत चीन एल ए सी के सैनिकों के पीछे हटने पर जल्द सहमति बनाने को राजी। कोर कमांडर स्तर की बातचीत के बाद दोनों देशों का संयुक्त बयान। आगे भी बातचीत जारी रखने को तैयार। भारत में सीमा में बने रणनीतिक पुलों से चीन की परेशानी बढ़ी। चीन ने कहा, सीमा पर बुनियादी के विकास और सैन्य तैनाती बढ़ाने से दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ा। पी एम मोदी ने पूर्व केंद्रीय मंत्री बाला साहेब विखे पाटिल की आत्मकथा का विमोचन किया। कहा, किसान को उद्यमी बनाने के अवसर तैयार किए जा रहे हैं। पराली से प्रदूषण पर सियासत। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा, केंद्र सरकार की निष्क्रियता का खामियाजा दिल्ली को भुगतना पड़ रहा है। केजरीवाल बोले, समस्या का समाधान ढूंढने के लिए मिलकर करना होगा काम। काशी विश्वनाथ मंदिर ज्ञानवापी मस्जिद विवाद पर सुनवाई पंद्रह अक्टूबर तक टली। सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड की केस को लखनऊ के ट्रिब्यूनल में ट्रांसफर करने की अपील। जबलपुर में टेम्पो ड्राइवर की पिटाई के मामले में दोनों मुख्य आरोपी अभी फरार, दूसरे दो आरोपी गिरफ्तार। राज्य के गृहमंत्री बोले, तालिबानी राज बर्दाश्त नहीं।
उत्तर प्रदेश के गोंडा में तीन दलित बहनों पर तेजाब से हमला, सोते वक्त डाला गया तेजाब, गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती। आगरा में पूर्व फौजी की पत्नी को जिंदा जलाया, इलाज के दौरान महिला की मौत, चार लोगों पर लगा आरोप, दो आरोपी गिरफ्तार। लखनऊ में विधानसभा के सामने महिला ने किया खुदकुशी का प्रयास, धर्म परिवर्तन कर की थी दूसरी शादी, पति और ससुराल वालों पर प्रताड़ना का आरोप। वहीं अलवर में आबकारी विभाग की मिलीभगत से सरकार के खजाने को अरबों रुपए का चूना लगाया गया। ऐसा लगातार सालों से होता रहा, लेकिन किसी ने कार्रवाई नहीं की। मामला है ग्लोबल बॉटलिंग का, और जिसके पास लाइसेंस तो था देसी शराब बनाने का, लेकिन इस लाइसेंस की आड़ में वो थोक भाव में टनों गैलनों विदेशी शराब बनाती और धड़ल्ले से बेचती रही। रिपोर्ट देखिए।
ऊंची पकड़ भी है। इसी के बूते इन्होंने आबकारी विभाग के अधिकारियों को अपने शीशे में उतारा। आलम यह था कि कई साल से देसी की आड़ में अंग्रेजी शराब बना रही इस फैक्ट्री में जांच की हिम्मत तो दूर, यहां पैर रखने की हिम्मत अधिकारी नहीं जुटा पाते थे।
कंपनी का जो डायरेक्टर है सुरेंद्र सोलंकी उर्फ मन्नू को दस्तयाब कर पूछताछ कर उसके बाद में गिरफ्तार किया गया। आज श्रीमान न्यायालय के समक्ष पेश किया जाएगा।
दरअसल भ्रष्टाचार के अपराध में आकंठ डूबे आबकारी विभाग के अधिकारियों पर उंगलियां इसलिए उठ रही हैं क्योंकि शराब निर्माण फैक्ट्री में आबकारी एक्साइज विभाग के एक सहायक उपनिरीक्षक की ड्यूटी होती है। वो सुबह फैक्ट्री के तालों को खुलवाता है और बंद होने पर प्रोडक्शन कितना हुआ उसको नोट करता है। फैक्ट्री में दो ताले लगाए जाते हैं, एक चाबी आबकारी अधिकारी के पास और दूसरी चाबी फैक्ट्री प्रबंधन के पास होती है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर पिछले कई सालों से चल रही इस फैक्ट्री में कैसे देशी शराब की आड़ में अंग्रेजी शराब बनाई जा रही है और आबकारी के सहायक उपनिरीक्षक को भनक तक नहीं लगी।
इसके अनुसंधान में कई जो लोग हैं जो इस पूरी कड़ी में शामिल है उनको शीघ्र ही दस्तयाब किया जाएगा और पेश किया जाएगा।
ग्लोबल बॉटलिंग फैक्ट्री में देसी की आड़ में अंग्रेजी शराब के प्रोडक्शन और सरकारी खजाने को अरबों की चौपत लगाने के खेल में आबकारी विभाग के ऊंचे ओहदेदार, शासन से सत्ता तक के बड़े सरदार और शराब माफिया का सिर से पांव तक डूबा होना तय है। जरूरत है इस पूरे नेक्सस की कड़ी से कड़ी मिलाकर दोषियों को जल्द से जल्द हथकड़ी लगाने की। Jugal Gandhi, Zee Media, Alwar.
और इसी के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही। आगे देखिए हमारी खास पेशकश घूमर।